Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ बहुत ही हेल्दी भी और टेस्टी भी बढ़िया सी कच्चे पपीते के स्टफ़ परांठे की रेसिपी, जो कि हम बनाएँगे नए तरीके से। तो वीडियो प्लीज़ एंड तक देखिएगा, तभी आपको रेसिपी अच्छे से समझ आएगी। और ये जो पपीते का परांठा है ना, हमारे लिए बहुत ही हेल्दी डिश है। हम हमें बहुत सारी हार्ट डिसीज़ से बचाता है और कच्चे पपीते की बहुत सारी मेडिसिनल क्वालिटीज़ हैं जो भी जो कि आप सबको पता ही है। तो हम बच्चों के टिफ़िन के लिए भी ये पपीते का परांठा बना के दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने कच्चा पपीता लिया, दो ग्रीन चिल्लीज़ और करी पत्ता लिया है। पहले हम इसको अच्छे से वॉश करेंगे, छील कर इसको हम काट लेंगे। और ये देखिए मैंने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और अब मैंने इसको फूड प्रोसेसर में ग्रेट कर लिया है। अगर आपके पास फूड प्रोसेसर है तो आप भी इसमें ग्रेट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको हाथ से ही कद्दूकस कर सकते हैं। तो कद्दूकस हो गया तो अब हम इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो पैन में डालिए तेल, इसमें डालिए हींग, सूखा धनिया, नमक, मिर्च, हल्दी, थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ा सा पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाला डालने से इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया हो जाएगा। और अब हमने इसको कच्चे पपीते को डालकर अच्छे से पका लेना है, क्योंकि जो पपीता है ना बहुत पानी छोड़ता है। तो हमने इसको हाई फ्लेम पर कुक करना है और ये जो पानी को अच्छे से सुखा लेना है। तो देखिए पानी सुखाने के बाद इस तरह से हमारा मिक्सचर हो गया बिल्कुल रेडी। इसको पाँच मिनट पंखे के नीचे रखिए और ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। अब हम आटे की एक लोई लेंगे और इसको बेल कर इसके अंदर हमने ये जो फिलिंग रेडी की है इसको हम स्टफ़ कर लेंगे और साइडों से इस तरह से इसका पेड़ा बना लेंगे। जब हम परांठा स्टफ, कोई भी स्टफ़ परांठा हो, आलू, मूली, गोभी या कच्चे पपीते का, अगर हम इस तरह से बनाते हैं तो जो फीलिंग होती है ना चारों साइड्स को कवर कर देती है, फिल कर लेती है। तो इससे जो परांठा होता है बहुत ही टेस्टी बनता है। और अगर हम दो लोइयाँ लेकर बनाते हैं अलग-अलग तो साइडों से जो परांठा होता है वो बिल्कुल फीका फीका रह जाता है। तो आप जब भी स्टफ़ परांठा बनाइए तो हमेशा इस तरह से एक पेड़े में बनाइए तो सब बहुत तारीफ़ करेंगे और आपको भी रियलाइज़ होगा कि इस तरह से परांठा बहुत ही टेस्टी भी बनता है और क्रिस्पी भी बनता है। तो इस तरह से हमने परांठे बेलते रहना है। और हमने देखिए हमारा जो दूसरा परांठा है वो तवे पे पक रहा है। इसके ऊपर हम देसी घी डालेंगे और अच्छी तरह से दोनों तरफ से घी डालकर इसको हम क्रिस्पी होने तक ब्राउन कर लेंगे।
तो लीजिए हमारा एक परांठा हो गया रेडी और इसी तरह से अब हम दूसरा परांठा भी सेक लेंगे। तो जो हमारा ये परांठा रेडी हुआ है, इसको हमने बच्चों के टिफ़िन में कैसे डालना है, इसको फोर पीसीस में कट कीजिए और टिफ़िन में रखिए नैपकिन, टिश्यू पेपर, इसके ऊपर फोर पीसेस परांठे के लगाइए और साइड में आपके बच्चे को जो पसंद है मखाने फ्राई करके रख सकते हैं, dry fruits, biscuits, healthy food देना है हमेशा लंच में, तो इस तरह से टिफ़िन रेडी करके बच्चे को दीजिए। तो ये हमारे और परांठे बन के रेडी हो गए। तो ये परांठे हम अपने ब्रेकफास्ट में इंजॉय कर सकते हैं, लंच, डिनर किसी भी टाइम। तो लीजिए बढ़िया से हमारे परांठे हो गए रेडी। तो रेसिपी कैसी लगी है प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Okay, bye bye.